नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Success With Ankit में। दोस्तों हाजिर हूं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग video के साथ। इससे पहले मैंने एक ईसीआर में धनबाद डिवीज़न के LOBBY की video अपलोड की थी, जिसने भी वो video नहीं देखी है मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप video ज़रूर से ज़रूर देखें। और इस video पे बार बार कमेंट आ रहा था मुझे चक्रधरपुर रेलवे डिवीज़न के बारे में LOBBY बताने के लिए, तो मैं आज south eastern railway S E R, okay, S E R की डिवीज़न को लेकर हाजिर हूँ, जिसमें कौन-कौन से डिवीज़न आप देख सकते हैं। Kharagpur division, Adra division, Chakradharpur railway division and Ranchi railway division. तो आज मैं इन दोनों डिवीज़न को डिस्कस कर रहा हूँ, चक्रधरपुर और रांची। खड़गपुर और आद्रा का नेक्स्ट video में मैं डेफिनेटली डिस्कस कर दूंगा। तो देखते हैं ranchi रेलवे डिवीज़न में टोटल चौवन स्टेशन है। LOBBY कितने हैं, तो मात्र दो LOBBY है ranchi रेलवे डिवीज़न में, ठीक है। चलिए मैं दिखाता हूँ कौन कौन से हैं। हटिया रेलवे स्टेशन, डिस्टेंस की रांची से कितनी है, आठ किलोमीटर। स्टेट कौन सा है, झारखंड। आप पिक देख सकते हैं, एक क्लैरिफिकेशन मिले आपको, इसलिए मैंने पिक भी अटैच किया इस video में। दूसरा है मूरी जंक्शन, इसकी डिस्टेंस कितनी है रांची से, सिक्सटी किलोमीटर। स्टेट कौन सा है ये, झारखंड। चलिए देखते हैं इसके बाद चक्रधरपुर रेलवे डिवीजन, बहुत ही इंपॉर्टेंट रेलवे डिवीजन है और बहुत कह सकते हैं कि रेलवे की one of the finest railway division में आता है ये। यहाँ पर टोटल कितने स्टेशन है, एटी वन। LOBBY कितने हैं, ट्वेल्व। चलिए एक एक करके सारे LOBBY देखते हैं हम। सबसे पहले ये जगन्नाथ टेम्पल है, चक्रधरपुर रेलवे डिवीजन के जस्ट पास ही में पड़ता है। आप कभी अगर विजिट करें, आपकी पोस्टिंग हो वहाँ पे, तो ज़रूर जाएं घूमने। ये छोटा नागपुर पठार पे सिचुएटेड है और सीमेंट, स्टील, लाइमस्टोन इंडस्ट्रीज की वजह से चक्रधरपुर बहुत ही फेमस है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बहुत डेवलप्ड सिटी है। ओके, आदित्यपुर रेलवे डिवीज़न सबसे पहला रेलवे डिवीज़न है, में LOBBY है चक्रधरपुर डिवीज़न में। ओके, इसकी डिस्टेंस कितनी है चक्रधरपुर से, अस्सी किलोमीटर। स्टेट कौन सा है, झारखंड। बड़ा जामदा जंक्शन कितनी है चक्रधरपुर से डिस्टेंस इसकी, सौ किलोमीटर, स्टेट झारखंड। तीसरा LOBBY है बोंडा मुंडा रेलवे स्टेशन, डिस्टेंस कितनी है इसकी चक्रधरपुर से, एक सौ दस किलोमीटर, स्टेट उड़ीसा। चौथा है chakradharpur junction, ये भी एक LOBBY है जहाँ पे आपकी पोस्टिंग होती है, डिस्टेंस इसकी जीरो किलोमीटर है, स्टेट कौन सा है, झारखंड। चलिए डेंगुआ पोशी रेलवे स्टेशन, डिस्टेंस कितनी है चक्रधरपुर से, अस्सी किलोमीटर, स्टेट कौन सा है, झारखंड। जरूली रेलवे स्टेशन, डिस्टेंस कितनी है इसकी, एक सौ तेईस किलोमीटर, स्टेट उड़ीसा। ये भी एक LOBBY है, छठा LOBBY। सातवां LOBBY है Jharsuguda junction, distance from Chakradharpur two forty five kilometre, state Orissa. आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत स्टेशन है और शहर भी बहुत खूबसूरत है। मैं कुछ चीज़ें यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ अभी नेक्स्ट स्लाइड में। देखिए ये है कोली घुग्गर वाटरफॉल, जो कि कहाँ है, झारसुगुड़ा में है। झड़ेश्वर टेम्पल, पहाड़ी टेम्पल, चंडी टेम्पल, ये सब इतनी फेमस टूरिस्ट प्लेसेज है ना कि ऑल ओवर इंडिया से यहाँ टूरिस्ट आते हैं घूमने के लिए। तो झारसुगुड़ा जो है बहुत ही डेवलप्ड स्टेशन कह सकते हैं, सिटी कह सकते हैं। चलिए ये देख सकते हैं विक्रम खोल रॉक पेंटिंग, ये भी है वहाँ पे।
नेक्स्ट आठवां है मनोहरपुर रेलवे स्टेशन, इसकी डिस्टेंस कितनी है? 70 किलोमीटर। स्टेट की कौन सा है? Jharkhand. Nine Noamundi railway station, distance कितनी है इसकी? 93 किलोमीटर। स्टेट कौन सा है? झारखंड। राउरकेला जंक्शन बहुत ही बेहतर है, यहाँ पे भी आपको जो एच आर ए मिलती है 16% मिलती है। इसकी चक्रधरपुर से कितनी डिस्टेंस है? 120 किलोमीटर। स्टेट कौन सा है? उड़ीसा। ये देख सकते हैं राउरकेला स्टील प्लांट है, ये वेदव्यास टेम्पल है जो राउरकेला में है। खंडहर टेम्पल नहीं है, ये वाटरफॉल है, सॉरी ये माय मिस्टेक, ये टेम्पल नहीं है, ये वाटरफॉल होगा। ओके, ग्यारहवा है सीनी जंक्शन है, डिस्टेंस कितना है? 55 किलोमीटर। स्टेट कौन सा है? झारखंड। टाटानगर जंक्शन, जाहिर सी बात है आपको पता होगा ये जे आर डी टाटा द्वारा बसाया हुआ एक सिटी है, ठीक है। आप देख सकते हैं स्टेट झारखंड है, इसकी चक्रधरपुर से 85 किलोमीटर है। आप देख लीजिए ये एक स्टेशन का आउटले है। चलिए देखिए टाटानगर जंक्शन में क्या क्या है, जुबली पार्क, डिमना लेक, रंकिनी मंदिर, J R D Tata sports complex और भी बहुत कुछ है यहाँ पे। तो ये सारी जो ट्वेल्व LOBBY थी, ट्वेल्व LOBBY थी chakradharpur division की। ओके, नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कि ये जो LOBBY है इनकी जानकारी होना हमें क्यों ज़रूरी है। अगर सपोज दैट जैसी आपकी ट्रेनिंग खत्म होती है तो आपकी पोस्टिंग LOBBY में होती है, आपसे जनरली तो प्रेफरेंस नहीं पूछा जाता है, बट अगर आपका कोई अप्रोच है जिसके थ्रू आप अपना मनपसंद LOBBY ले सकते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा LOBBY अच्छा है, कौन सा LOBBY में वर्कलोड ज़्यादा है, क्या कम है नहीं। अगर ये पता होगा तो आपके लिए पोस्टिंग लेना आसान हो जाएगा, म्यूचुअल करना बहुत आसान हो जाएगा किसी से भी LOBBY की वजह से। ओके, तो आपको फुल जानकारी होनी चाहिए, इसलिए मैं ये video आपके लिए लेकर आता हूँ LOBBY के ऊपर। नेक्स्ट किस LOBBY के बारे में आप जानना चाहते हैं, किस डिवीज़न के बारे में जानना चाहते हैं, अब हमें कमेंट में लिख कर बताएँ। डेफिनेटली मैं उस LOBBY पे थोड़ा सा लेट हो सकता है, बट मैं उस LOBBY के ऊपर, उस डिवीज़न के ऊपर ज़रूर से ज़रूर video लेकर आऊँगा। ओके दोस्तों, तो आई होप कि आपको ये video पसंद आया होगा। जितना प्यार आपने प्रीवियस video को दिया है उतना ही प्यार इस video को भी दें। तो मिलेंगे फिर नेक्स्ट video में। उससे जाने से पहले मैं आपको एक इंस्पिरेशनल पिक्चर दिखाना चाहता हूँ। आप देख सकते हैं ये ट्रेन में कुछ प्रॉब्लम आ गई है और ये जो है गार्ड है कितना डेंजर लेके इस गाड़ी को ठीक करे। लोग कहते हैं रेलवे में वर्क नहीं है, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। अगर रेलवे में अगर ऐसा होता, रेलवे एम्प्लॉय भी बहुत डेडिकेटेड होकर अपना काम करते हैं। और आप जानते ही हैं कि एक गाड़ी में ए एल पी, लोको पायलट और गार्ड, ये तीन लोग ही होते हैं जो एक गाड़ी को एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक मोस्टली सेफली पहुंचाते हैं। I am not talking about passenger trains, I am talking about generally freight trains जिसको हम लोग मालगाड़ी कहते हैं। ओके, तो be proud to be railway employee. ये इंस्पिरेशनल पिक्चर आपके साथ मुझे बस शेयर करनी थी। तो बस लगे रहिए अपनी तैयारी में। और भी कोई भी क्वेरी हो आपको तो आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए सी यू, बाय बाय।